आयनन एंथैल्पी या आयनन ऊष्मा, एंथैल्पी ऑफ आयोनाइजेशंस और हीट ऑफ आयोनाइजेशंस। प्रेक्षणों के आधार पर दुर्बल अम्ल या दुर्बल क्षार की आयनन ऊष्मा की गणना की जा सकती है। एक मोल दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार के पूर्ण आयनन में अवशोषित ऊष्मा को उस अम्ल या क्षार की आयनन ऊष्मा या आयनन एंथैल्पी के नाम से पुकारते हैं। वंस अगेन, एक मोल दुर्बल अम्ल या दुर्बल क्षार के पूर्ण आयनन में अवशोषित ऊष्मा को उस अम्ल या क्षार की आयनन ऊष्मा या आयनन एंथैल्पी कहते हैं। अब इस चीज़ को समझने के लिए हम सुटेबल एग्जाम्पल ले, ले सकते हैं कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड की 25 डिग्री सेंटीग्रेड आयनन एंथैल्पी की हमें गणना करनी है। तो जैसा कि हम जानते हैं H C L plus N U H that is N A C L water और heat evolved will be equal to minus thirteen point seven kilo calorie. अगर हम H C L ammonium hydroxide की लेंगे हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन तो that will be equal to minus twelve point two seven kilo calorie. अब अगर दोनों समीकरण को हम अगर हम हाँ दोनों समीकरण को देखें तो हम क्या कह सकते हैं कि एच सी एल और एन एच को हम लिख सकते हैं कैसे, H positive plus O H negative है ना, बनाएगा वाटर और उसकी होगी एंथैल्पी कितनी, उदासीन उष्मा होगी माइनस तेरह पॉइंट सात किलो कैलोरी। इसी प्रकार से अगर हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड है ना प्लस पॉजिटिव तो उसमें अमोनियम प्लस वाटर होगा that is minus बारह पॉइंट टू सेवन, ये इक्वेशन सेकंड के लिए अर्थात H C L plus ammonium hydroxide के लिए है। और दोनों को अगर हम घटाएँ तो हमें क्या मिलेगा, ammonium hydroxide ammonium positive plus O H negative that is equal to positive one point four three kilo calorie. तो इस प्रकार से ये जो ऊष्मा प्राप्त हुई है one positive one point four three kilo calorie, इसे ही हम क्या कहते हैं, आयनन ऊष्मा के नाम से पुकारते हैं। अब आयनन ऊष्मा, आयनन ऊष्मा के लिए उदासीनीकरण की एंथैल्पी या उदासीनीकरण ऊष्मा का हम प्रयोग निर्धारण भी कर सकते हैं। और प्रयोग निर्धारण कैसे किया जा सकता है बड़ी आसानी से हम देखते हैं। एंथैल्पी का मान ज्ञात करने के लिए एक हम डेबार फ्लास्क लेते हैं, उसमें कैलोरीमीटर के रूप में काम लिया जा सकता है। इसमें एक विडोलक, विडोलक डालते हैं, एक बैकमैन थर्मोमीटर लगा होता है। सामान्य परीक्षण के लिए डेबार फ्लास्क के स्थान पर थर्मस फ्लास्क का उपयोग किया जा सकता है। उष्मा का क्षय रोकने के लिए फ्लास्क को लकड़ी के डिब्बे में नमदा भरकर रखते हैं और उसका निर्धारण दो पदों में किया जा सकता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रयुक्त फ्लास्क, थर्मोमीटर और विडोलक आदि का जल तुल्यांक और कैलोरीमीटर इस तरह ज्ञात करेंगे।
है ना। और उसके बाद उस उदासीनीकरण की एंथैल्पी ज्ञात करेंगे। तो फ्लास्क में माना पहले हम एम वन ग्राम जल लेते हैं, उसका तापमान टी वन नोट कर लेते हैं। इस प्रकार अब एम टू ग्राम गर्म जल लिया जाता है जिसका तापमान टी टू हो। तो ये ध्यान रखिए कि यहाँ टी टू जो गर्म जल का तापमान है that should be always greater than thirty to thirty five degree centigrade from temperature one. अब, अब दोनों को मिक्स किया जाता है, मिश्रण विडोलित करके इनका मिश्रण का तापमान ज्ञात किया जा सकता है, that is equal to T three. तो इस प्रकार ठंडे जल एवं फ्लास्क आदि का आदि द्वारा ग्रहण की उष्मा होगी एम वन टी ब्रैकेट शुरू T three minus T one plus W T three minus T one. W क्या है, इसका जल तुल्यांक है। तो इस प्रकार से गर्म जल द्वारा दी गई उष्मा होगी M two T two minus T three और ली गई उष्मा दी गई उष्मा, है ना। तो इस प्रकार डब्लू का मान हमें प्राप्त होगा M two T two minus T three upon T three minus T one minus M one. उदासीनीकरण की, की उष्मा ज्ञात किया जा सकता है। अब दोनों टेम्परेचर, अब क्या करेंगे हम, अब थर्मस फ्लास्क में जो एच सी एल है या जो भी एसिड है, एक ग्राम तुल्यांक लेंगे, उसका निश्चित मात्रा लेंगे, उसको हमने डाल दिया थर्मस फ्लास्क में, टेम्परेचर नोट कर लिया, फिर एन एच ले लेंगे, एच सी एल लिया, फिर एन एच ले लेंगे, उसकी मात्रा डाल देंगे, फिर उसका टेम्परेचर नोट कर लेंगे और फिर दोनों को का मिश्रण जैसे ही हम मिलाएँगे उसका तापमान हम नोट कर लेंगे। इस प्रकार मिश्रण का तापमान क्या होगा, T four plus T five बटा दो, और इस प्रकार से जो हीट होल्ड होगी उसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं, दैट इज़ इक्वल टू, है ना, M one M two into T six minus T four plus T five by two plus W T six minus T T four plus T five by two, है ना, और इस प्रकार इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं।